Hello banking aspirants and future of nation. मैं Ankur Goswami, banking coach, professional and trainer. आज हम बात करेंगे banking क्यों जरूरी है, Why Banking, और banking में अपना करियर कैसे बनाया जाए। तो बात करते हैं banking जो है, लाइक एक प्रोसेस होता है जिसमें हम बैंक से लेन देन करते हैं। कोई भी एक्टिविटी, कोई भी ऑपरेशन जिसमें बैंक इन्वॉल्व होता है वो banking कहलाती है। अब आप समझिएगा बच्चों कि banking एक कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है एग्जैक्टली। देखिए, एज्यूम करिए आप बैंक के कस्टमर हैं, आपकी कोई ना कोई इनकम होगी और आपके एक्सपेंस होंगे, मतलब कोई ना कोई खर्चे होंगे। तो जो आपकी सेविंग्स होती है वो घर में ना सेव करके आप एक ऐसी जगह सेव करते हैं जो एक फिजिकल प्लेस है, जो एक सेफेस्ट प्लेस है पूरे वर्ल्ड में, उसे हम बैंक कहते हैं। वहाँ बैंक में आपका क्या होगा, एक सेविंग अकाउंट होगा जो जहाँ पे आप अपने सेविंग्स को सेव करते हैं, राइट। अब क्या होता है उसमें बैंक क्या करती है, बैंक उसमें आपको इंटरेस्ट पे करती है। आपको इंटरेस्ट यानी कि एक्स्ट्रा अमाउंट आपको पे करती है बैंक। इससे होता क्या है, ये, ये क्यों हम करते हैं banking, ये इंटरेस्ट आपको क्यों दे रही है? ये इसलिए दे रही है कि बैंक चाहती है कि जितने भी हमारे इंडियन सिटीजन हैं उन सब की जो सेविंग हैबिट है वो इंप्रूव हो जाए। इससे क्या होगा, इससे कहीं ना कहीं इंडियन का जो इकोनॉमी है उसमें भी ग्रोथ आएगा, राइट। अब देखिए, ये जो बैंक में जो आपके पैसे होते हैं, जो सेव होते हैं, वो बैंक यूज करती है उसको किसी ना किसी एक्टिविटी में यूज करती है, जैसे लोन देने के लिए। मेजर जो उसका रोल होता है आपके सेविंग्स अकाउंट का, सेविंग अमाउंट का, वो होता है लोन देने के पर्पस में। और इसके अलावा बच्चों, इसके अलावा बैंक में और भी अलग-अलग सर्विसेज होते हैं। जैसे बैंक आपको लोन फैसिलिटीज प्रोवाइड करती है, बैंक आपको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, अगर मैं स्पेसिफिकली लोन की बात करूं ना, education loan, personal loan, home loan, car loan, कई तरह के अलग-अलग लोन्स फैसिलिटी बैंक आपको प्रोवाइड करती है एज पर योर आपके जो गुडविल होते हैं, आपके जो इनकम होती है, उसके बेसिस में मिलता है। अब मैं आपको समझाता हूं बैंक में आपका करियर बने कैसे, बैंक में आप अपना करियर स्टार्ट कैसे करें। तो बैंक में देखिए, सबसे पहले अगर बैंक की नौकरी की बात की जाए तो eligibility criteria is the most important part. अब एलिजिबिलिटी कौन सी? ग्रेजुएशन। यस, जी हाँ बच्चों, आपको ग्रेजुएशन एटलीस्ट होना पड़ेगा, आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए एक बैंक में अपना करियर स्टार्ट करने के लिए। उसके बाद कई सारे स्किल्स होते हैं, कई सारे स्किल्स पर आपको काम करना होगा। जैसे दो स्किल्स में मैं फोकस करता हूं, डोमेन स्किल्स और सॉफ्ट स्किल्स। डोमेन स्किल्स में बहुत सारी चीजें आ जाती है, जैसे इंडस्ट्रियल नॉलेज, कंपनी नॉलेज या बैंक नॉलेज। जिस बैंक में आप इंटरव्यू देने जा रहे हो उसका नॉलेज होना चाहिए आपको। उसके अलावा आपको प्रॉब्लम एनालिसिस पता होना चाहिए, राइट। एक कंपनी में या एक बैंक में कौन से प्रोफाइल्स होती हैं, क्या-क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, वो सब आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए दोस्तों। अगर ये सारी इंफॉर्मेशन है आपके पास तो आप बहुत आसानी से अपना करियर बैंक में बना सकते हैं। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल उठता है कि बैंक में ये स्किल्स तो मैंने बता दिया, बैंक में सॉफ्ट स्किल्स में भी बहुत सारी चीजें आती है, जैसे आपका कम्युनिकेशन हो गया, कैसे आप अपने आप को प्रेजेंट करते हो, आप रिलेशनशिप कैसे बिल्डअप करते हो, आपकी आप, आपका you know like एक इंटरपर्सनल स्किल्स क्या है, ये सॉफ्ट स्किल्स में आता है। अब सवाल ये उठता है बच्चों की डोमेन स्किल्स और सॉफ्ट स्किल्स हम ये हम ये सारी नॉलेज गेन कहां से करें? तो उसके लिए है कोई जो आपकी चिंता करता है। मैं हमेशा बोलता हूं दोस्तों, बच्चों, है कोई जो आपके बारे में सोचता है, कोई और नहीं, पीडब्ल्यू फिजिक्स वाला। जी हां बच्चों, फिजिक्स वाला है जो आपके बारे में सोचता है और आपके लिए लेकर आया है एक ऐसा प्रोग्राम, एक ऐसा I would say कि रियल लाइफ बेस्ड प्रोग्राम जो आपको ट्रेन करेगा कि banking industry में आप अपने आप को कैसे एस्टैब्लिश करें। ये जो प्रोग्राम है BFSI का, मेरे जैसे एक्सपर्ट्स और भी कई सारे ऐसे एक्सपर्ट हैं जिनको काफी अच्छा एक्सपीरियंस है, वो आपको रियल लाइफ एग्जांपल के साथ, रियल लाइफ इंडस्ट्री रियलिटी के साथ आपको ट्रेन करेंगे। इवन इतना नहीं, आपको पूरी तरह से जॉब रेडी करते हैं दोस्तों। तो किस बात का है इंतजार बच्चों? बहुत हमने इंतजार कर लिया, ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, अब हम थोड़ा बहुत हमारे अंदर कंफ्यूजन है, इस कंफ्यूजन को दूर करना है तो हमको एक you know emotion से जुड़ना होगा, and that is Physics Wallah BFSI program. Thank you so much दोस्तों, मुझे मैं बहुत एक्साइटेड हूं आप सबको ट्रेन करने के लिए अपने इस क्लासरूम प्रोग्राम में। तो मिलते हैं क्लासरूम में। Thank you so much, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।